नमस्कार दोस्तों आप सबीका स्वागत एंडवर्ण नेटवर्ग में तो एंस में पहली बार हुआ और सफल रहा लंग ट्रांसप्लांट जानिए पुरी बात एंस भारत देश का दूसर सरकारी अस्पताल बन गया है जहां लंग ट्रांसप्लांट किया गया है वहीं लंग थोरे सिक सरजरी विभाग के डॉक्टर ही करते हैं लेकिन फेफड़ा प्रत्यारोपड शुरू करने में एम्स को करीब 28 साल लग गए वो कहते हैं ना देर से सही पर दुरुस्ता है ठीक उसी प्रकार एम्स के साथ भी हुआ हाला कि प्लंग ट्रांसप्लांट में इसी महिला मरीज को भी निशुल्क प्रत्यारोपन प्राप्त होगा तो वहीं आपको बताएं कि एम्स में लंग ट्रांसप्लांट के लिए गठित तीम के सदस्य और कार्डियोलोजी विभाग के प्रोफेसर डॉक्टर संदीप सेठ ने कहा कि डॉक्टर रंदीप साथ ही उन्होंने बताया कि फेफरा प्रत्यारोपन में एक मरीज के इलाज पर करीब 30 लाग रुपय का खर्शाता है जो आम लोग इसे अफर्ट नहीं कर पाते वहीं मरीज को दबाभी निशुल्क दी जाएंगी अंगदान के चार घंटे में दिल का प्रत्यारोपन करना ह होता है जबकि फेफरा प्रत्यारोपन के लिए 6 गंटे का समय लगता है जानकारी के लिए आपको बता दें कि बर्स 1994 में एम पहली बार दिल की सफ़र प्रत्यारोपन सेजरी की तो वहीं डॉक्टर संदीप सेथ ने आगे बताया कि फेफरा प्रत्यारोपन के लिए डोनर ही उनकी लंबाई लगबग बराबर हो तो जादा अच्छा है क्योंकि डोनर वा मरीज की कद्र का मिलना जरूरी होता है वहीं ट्रांस्प्लांट के बाद पहले साथ साल में संक्रमण का खत्रा अधिक होता है एक साल समय के बाद यदि सब कुछ ठीक है समय निकल जाने पर ह मरीज ऑस्तन दस से पंद्रा साल तक ठीक रहते हैं वहीं फेफरा प्रत्यरोपड के मरीज पास से दस साल तक ठीक रह सकते हैं इसके बाद उन्हें दिक्कत आनी शुरू हो जाती है वहीं अगर हम आगे बताएं तो सफल ट्रांस्प्लांट की बात करें तो मोहन चाई चंडीगर में 2017 में पहला प्रत्यरोपड किया गया था जिसमें मरीज में आठ से दस लाक रुपया का खर्श आया था और तो और इसमें एक साल की दवा भी शामिल थी उम्मीद है आपको इंफोर्मेशन अच्छी लगी होगी नमस्कार अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगे तो क्रपया हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और अपनों के भी शेर जरूर करें धन्यवाद